हे गाइस, हम हैं Creativearchitects और आज की इस वीडियो में हम आप सभी के लिए एक बड़ा ही शानदार प्लान लेकर आए हैं। दोस्तों, हमारा आज का plan commercial plus residential plan है। ये हमारे आज के इस प्लान का फ्रंट एलिवेशन है, आप एक बार अच्छे से देख लीजिए। और यह रहने वाला है इस प्लान का टॉप व्यू। दोस्तों, ये जो प्लान है इसके तीन साइड पहले से ही कंस्ट्रक्शन हो रखा था, तो वेंटिलेशन को ध्यान में रखते हुए हमने इसमें ओटीएस प्रोवाइड किया हुआ है। यह प्लान हमने बनाया है दिनेश पाटीदार जी के लिए, जो कि रुड़की के रहने वाले हैं। इस प्लान की डायमेंशंस की आपसे बात करूं तो 30 बाय 70 फीट की इसकी डायमेंशन रहने वाली है। स्क्वायर फीट में अगर हम इस एरिया को देखते हैं तो 2100 स्क्वायर फीट, और वहीं हम इस एरिया को अगर गज में देखते हैं तो 233 गज में बना हुआ यह पूरा प्लान है। तो दोस्तों, फ्रंट एलिवेशन आप लोग देख ही चुके होंगे, बाकी प्लान की डिटेल्स भी आपकी स्क्रीन पर शो हो रही होगी। आप वीडियो पॉज कर कर एक बार उसको अच्छे से समझ सकते हो। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इस प्लान के अंदर आपको दो सौ बाहर देखने को मिल जाती हैं, जिनकी डायमेंशन पौने नौ बाय चौदह फीट रखी गई है। ये आपकी मेन गेट की एंट्री है। यहाँ से आगे बढ़ने पर आप पार्किंग एरिया में पहुँचते हो। 10 बाय सवा तेईस फीट की डायमेंशन के साथ आपको पार्किंग एरिया देखने को मिलता है। स्टेयर्स आपको बाहर से ही दी गई है। यहाँ पर आपको दो एंट्री देखने को मिलेगी। ये आपकी मेन एंट्री रहने वाली है, जो कि आपकी एक्सेस लॉबी एरिया में कराती है। दोस्तों, यहीं पर आपको सामने एक पूजा घर भी देखने को मिल जाता है और आपको 8 फीट वाइड पैसेज यहाँ पर देखने को मिलेगा। इस पूजा घर की डायमेंशन आपको 6 बाय 6 फीट देखने को मिल जाती है। बाकी यह है आपका लॉबी एरिया। इसकी डायमेंशन आपको साढ़े चौदह बाय साढ़े उन्नीस फीट की देखने को मिलती है। तो काफ़ी स्पेशियस यहाँ पर आपका लॉबी एरिया रहने वाला है। दोस्तों, लॉबी एरिया में ही पार्टीशन के साथ हमने आगे डाइनिंग एरिया भी प्रोवाइड किया हुआ है, वो भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। बाकी दोस्तों, हमने इस घर के अंदर इंटीरियर्स पर काफ़ी काम किया है। आप अपने सजेशंस भी हमें कमेंट में दे सकते हो कि आपको इंटीरियर्स कैसे लगे। तो यह रहने वाला है आपका डाइनिंग एरिया। 6 लोगों की सिटिंग यहाँ पर हमने प्लेस कर कर दिखाई हुई है। बाकी आप अपने हिसाब से भी हमसे मॉडिफाई करा सकते हो। तो ये आपका दोस्तों डाइनिंग प्लस लॉबी एरिया था। इसी के ठीक सामने आपका ड्राइंग रूम है। इसकी डायमेंशंस आपको पौने चौदह बाय सवा सत्रह फीट की देखने को मिल जाती है। दोस्तों, इसके लिए दूसरी एंट्री आपकी डायरेक्ट बाहर पार्किंग एरिया से है। वेंटिलेशन के लिए आपको सामने से एक विंडो देखने को मिल जाता है और दूसरा दोस्तों जो वेंटिलेशन है वह हमने ओटीएस के थ्रू यहाँ सामने इस छोटी सी विंडो से प्रोवाइड किया हुआ है।
इस ओटीएस से आपका किचन का वेंटिलेशन भी कनेक्टेड है, वो मैं आपको वीडियो में अभी आगे दिखाऊंगा। फिलहाल हम आगे चलते हैं। दोस्तों, जैसे ही आप घर के अंदर की ओर आते हैं ड्राइंग रूम से, तो आप दोबारा लॉबी एरिया में पहुंचते हैं और थोड़ा सा आगे चलने पर आप कॉमन एरिया में एक्सेस कर सकते हो। यहीं से लेफ्ट साइड में आपको एक वॉशरूम देखने को मिल जाता है, जिसकी डायमेंशन आपको साढ़े आठ बाई पाँच फीट की देखने को मिलेगी। सामने एक आपका वॉश बेसिन लगा है और आपको बेदिंग एरिया सेपरेट हमने प्रोवाइड किया हुआ है। ये आपका कॉमन एरिया है। थोड़ी बहुत डेकोरेशन हमने यहाँ पर अपने हिसाब से की हुई है और उसी के दोस्तों ठीक सामने आपको किचन एरिया देखने को मिल जाता है। किचन की डायमेंशन आपको आठ बाई साढ़े तेरह फीट की यहाँ देखने को मिल जाती है। आपकी यहाँ पर ओपन और मॉडर्न किचन आपको देखने को मिलती है। आप फॉल सीलिंग भी देख पा रहे हो। और दोस्तों किचन में ही आपका वेंटिलेशन हमने ओटीएस से प्रोवाइड किया हुआ है। इसमें आपको यहाँ ग्राउंड फ्लोर पर दो बेडरूम देखने को मिलते हैं। यह रहने वाला है आपका बेडरूम नंबर वन। दोस्तों, ये एक बेसिक बेडरूम है जिसकी डायमेंशन आपको 14 बाई 14 फीट की यहाँ पर देखने को मिल जाती है। किंग साइज बेड प्लेस किया हुआ है। दूसरा आपकी सामने वार्डरोब है और दोस्तों इस बेडरूम का वेंटिलेशन बगल वाले बेडरूम के ओटीएस से हमने कनेक्टेड रखा हुआ है। इसी बेडरूम के ठीक बगल में आपका मास्टर बेडरूम आपको देखने को मिल जाता है। तो यह रहने वाला है आपका मास्टर बेडरूम, जिसकी डायमेंशन आपको 14 बाई 13 फीट की देखने को मिलती है। सामने काफी बढ़िया टीवी यूनिट आप लोग देख पा रहे हो। एक स्टोरेज के लिए काफी बड़ी वार्डरोब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। बाकी एक बेहतरीन इंटीरियर्स पे भी यहाँ काम किया हुआ है। और दोस्तों ये एक मास्टर बेडरूम है तो आपका ये सामने वैनिटी वाला सेक्शन रहने वाला है और इसी के ठीक ऊपर आपको यहाँ पर ओटीएस देखने को मिल जाता है। ओटीएस की जो डायमेंशन है वह पौने पाँच बाय पाँच फीट की रखी गई है और यहीं से लेफ्ट साइड में आपका अटैच्ड वॉशरूम हमने प्रोवाइड किया हुआ है। इसकी डायमेंशन आपको नौ बाय पाँच फीट देखने को मिलेगी, जिसमें आपका बेदिंग एरिया यहाँ पर भी हमने सेपरेट रखा है। आपका सामने वैनिटी एरिया है। तो दोस्तों यह है हमारा मास्टर बेडरूम का प्लान। तो ग्राउंड फ्लोर पर हमें एक मास्टर बेडरूम, एक सिंपल बेडरूम, आपका लॉबी एरिया, ड्राइंग रूम, आपका किचन और एक कॉमन वॉशरूम देखने को मिलता है। तो ग्राउंड फ्लोर का ये पूरा प्लान था। अब मैं लेकर चलता हूं आपको फर्स्ट फ्लोर की ओर। तो दोस्तों स्टेयर्स हमने बाहर से रखी है। साढ़े तीन फीट वाइड आपको यहाँ पर स्टेयर्स देखने को मिल जाती है। स्टील रेलिंग के साथ आपको ये काफ़ी सुंदर तरीके से हमने डिजाइन की है। सामने आप ग्लेजिंग देख पा रहे हो ताकि आपके घर में अच्छी लाइटिंग बनी रहे। ये आपका पैसेज एरिया रहने वाला है। और दोस्तों आगे आपका चार फीट वाइड हमने जगह छोड़ी है। यहाँ पर भी हमने दो सौ प्रोवाइड की हुई है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। इसकी डायमेंशन आपको पौने नौ बाई चौदह फीट दोनों की देखने को मिल जाएगी।
अब चलते हैं हम घर के अंदर। जैसे आप मेन एंट्री से आगे बढ़ते हो, आप गेस्ट रूम में सीधी एंट्री लेते हैं। काफ़ी स्पेशियस दोस्तों आपका यहाँ पर गेस्ट रूम हमने बनाया हुआ है। इसकी डायमेंशन आपको साढ़े चौदह बाई बाईस फीट की देखने को मिलेगी। दो किंग साइज बेड यहाँ पर प्लेस कर कर भी दिखाए हुए हैं। और दोस्तों इसके आगे का जो शॉप एरिया है, अगर आप शॉप नहीं रखना चाहते तो इसको पूरा एज अ ओपन हॉल भी कंसीडर कर सकते हो, वह भी हम आपके लिए प्लान में डिजाइन कर देंगे। तो चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। यहाँ से जैसे आप गेट से आगे एंटर करते हो तो आप एक कॉमन एरिया में एक्सेस लेते हैं, जिसमें आपका सामने से सारी चीज़ें कनेक्टेड रखी गई हैं। दोस्तों ये आपका ड्राइंग रूम रहने वाला है, जिसकी डायमेंशन पौने चौदह बाय पौने तेरह फीट की आपको देखने को मिलेगी। आप स्टेयर्स से डायरेक्ट भी यहाँ पर एक्सेस ले सकते हो। तो आपका काफ़ी स्पेशियस आपका ड्राइंग रूम देखने को मिल जाता है। और दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लोगों की बैठने की व्यवस्था भी यहाँ पर की गई है। तो जैसे ही आप यहाँ से थोड़ा आगे बढ़ते हो तो कॉमन एरिया से ही दोस्तों यहाँ पर आपका सामने वॉशरूम रहने वाला है, जिसकी डायमेंशन आपको आठ बाय नौ फीट की देखने को मिल जाती है। तो आपका एक कॉमन वॉशरूम हमने प्रोवाइड किया हुआ है। बाकी ठीक उसी के सामने अपोजिट साइड में आपको देखने को मिलता है आपका किचन एरिया। इसकी डायमेंशन आपको आठ बाय साढ़े तेरह फीट की देखने को मिल जाती है। रेफ्रिजरेटर के लिए भी दोस्तों यहाँ पर सेपरेट जगह प्रोवाइड की हुई है और आपका वेंटिलेशन के लिए भी ओटीएस हमने दे रखा है। अब चलते हैं हम फर्स्ट फ्लोर के बेडरूम्स की ओर। तो यह रहने वाला है दोस्तों आपका बेडरूम नंबर वन। यह एक बेसिक बेडरूम है जिसकी डायमेंशन आपको 14 बाय 14 फीट की देखने को मिलती है। सामने टीवी यूनिट आप देख पा रहे हो और ये आपके वेंटिलेशन के लिए विंडो हमने प्रोवाइड की हुई है जो कि हमारे ओटीएस से कनेक्टेड है। बाकी इसमें एक अच्छी वार्डरोब भी देखने को मिल जाती है, तो आपको सामान रखने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक इसी के लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिलता है एक मास्टर बेडरूम। तो दोस्तों ये जो मास्टर बेडरूम है इसकी डायमेंशन आपको 14 बाय 13 फीट की देखने को मिलेगी। हालांकि ये ठीक वैसा ही बना हुआ है जैसे नीचे था, लेकिन यहाँ पर हमने इंटीरियर्स को पूरी तरीके से बदल दिया। जो भी इंटीरियर्स आपको पसंद आए हम वह आपके लिए डिजाइन करके दे देंगे। सामने टीवी यूनिट रहने वाली है और जैसे आप थोड़ा आगे चलते हो तो ये आपका वैनिटी एरिया है जो कि ओटीएस से कनेक्टेड है और उसी के लेफ्ट साइड में आपको आपका अटैच्ड वॉशरूम देखने को मिल जाता है नौ बाय पाँच फीट की डायमेंशंस के साथ, जिसमें आपका यहाँ पर भी बेदिंग एरिया हमने सेपरेट रखा हुआ है। सामने जो आप विंडो देख पा रहे हो ये आपकी बेसिक बेडरूम की विंडो थी जो कि हमने लाइटिंग पर्पस के लिए यहाँ पर प्रोवाइड की हुई है, ताकि इस पौने पाँच बाय पाँच फीट के जो आपका ओटीएस है यहाँ से अच्छी लाइटिंग बनी रहे।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, ये जो हम मास्टर बेडरूम देख चुके हैं तो यहीं पर हमारा फर्स्ट फ्लोर का पूरा प्लान खत्म होता है, जिसमें हमने दोस्तों देखा एक आपका मास्टर बेडरूम, बेडरूम, किचन, आपके वॉशरूम, आपका ड्राइंग रूम और गेस्ट रूम। अब हम चलते हैं टेरेस की ओर। स्टेयर्स आपको बाहर से देखने को मिलेगी, साढ़े तीन फीट सेम आपकी डायमेंशन है। और दोस्तों यहाँ पर आपका एक छोटा सा पैसेज एरिया है, सामने आपको थोड़ा स्पेस भी देखने को मिल जाता है अगर आप कुछ सामान रखना चाहें। और यहाँ से आप एक्सेस करते हो अपने टेरेस पर, तो ये आपका ओपन टेरेस रहने वाला है। आप अपने हिसाब से दोस्तों यहाँ पर गार्डनिंग या जो भी मॉडिफिकेशन करना चाहें वह कर सकते हैं। तो यह था हमारा आज का पूरा प्लान। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।